नमस्कार दोस्तों, बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है ऐलोवेरा सेहत त्वाचा के साथ ही बालों के लिए भी काफी फायदे मंद होता है दरसल ऐलोवेरा में एंटी ऑक्सिडेंट, एंटी इंफ्लिमेटरी और मोश्चुराइजिंग गुंड पाये जाते हैं इसे में अगर आप बालों पर ऐलोवेरा लगाते हैं तो इससे बाल मलायम और चमकदार बनते हैं अपने बालों की सॉफटनेश शाइन को बढ़ाने के लिए कई लोग बालों पर रोजाना ऐलोवेरा का इस्तमाल करते हैं लेकिन कुछ चीजे अगर फायदे मंद होती हैं तो वो चीजे नुकसान भी करती हैं इसलिए जब कोई वैक्ती बालों पर नियमित रूप से ऐलोवेरा लगाता है तो उसे कुछ परिशालियों का सामना करना पड़ सकता है खासकर जिन लोगों को ऐलोवेरा से ऐलर्जी है उन्हें इससे अधिक नुकसान हो सकता है तो आईए जानते हैं माज इस वीडियो में की बालों पर ऐलोवेरा लगाने के कुछ नुकसान के बारे में सर्दी जुखाम अगर आप राद भर बालो पर ऐलोविरा लगा कर सो जाते हैं तो इससे आपको ठंड लग सकती है इसलिए अगर आपको जल्दी सर्गी जुखाम हो जाता है तो बालो पर राद भर के लिए ऐलोविरा लगाना नहीं चाहिए ऐसे लोगों के लिए रात भर बालो पर अलोवेरा लगा कर सोना नुकसान दायक हो सकता है सर पर खुजली होना अगर आप रोजाना बालो और स्कैल पर अलोवेरा लगाते हैं तो भी इससे नुकसान पहुंच सकता है एलोविरा के नियमिक इस्तिमाल से से पर खुजली और जलन की समस्या हो सकती है कई लोगों के लिए भले ही एलोविरा फायदी मंद होता हो लेकिन कुछ लोगों के लिए एलोविरा से नुकसान पहुंच सकता है स्कैल पर पपड़ी बनना अधिक बार बालो और स्कैल पर एलोविरा लगाने से पपड़ी भी बन सकती है ऐसे में आपको एलोविरा का इस्तिमाल करने से बचना चाहिए एलोविरा एक तरफ आपके बालो को मुलायम बनाता है तो वहीं दूसरी तरफ वहें डैमिज भी कर देता है फोड़े-फुणसी होना वैसे तो sensitive skin के लिए एलोविरा को सुरक्षित माला जाता है लेकिन कुछ लोगों को एलोविरा से ऐलर्जी हो सकती है इसलिए अगर आपको एलोविरा से ऐलर्जी है तो skin के साथ ही बालो और scalp पर भी aloe vera का इस्तेमाल करने से बचना चाहिए तो दोस्तों इस वीडियो में फिलाल इतना ही वीडियो आपको कैसा लगा हमें comment section में जरूर बताईएगा वीडियो को like, share और चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा